विधानमंडल का शीतकाल विधान परिषद की उपाध्यक्ष डॉक्टर नीलम गोरे ने निर्देश दिए कि सत्र की तैयारियां पूरी कर ली गई हैं और सभी आवश्यक सावधानी बरतें। विधान भवन के सभागार में विधि मंडल व्यवस्था की समीक्षा बैठक आयोजित की गई। विधानसभा अध्यक्ष राहुल नार्वेकर मुंबई से ऑडियो विजुअल के माध्यम से उपस्थित रहे। उन्होंने पिछले वर्ष आई कुछ समस्याओं का जिक्र किया और इस वर्ष बिजली आपूर्ति, सुरक्षा, प्रवेश प्रक्रिया, आगंतुकों के प्रवेश पर विशेष ध्यान देने का सुझाव दिया। विधानमंडल सचिव विलास अठावले, प्रमंडलीय आयुक्त विजयलक्ष्मी बिदरी, पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार, नगर आयुक्त doctor Abhijit Chaudhary, collector doctor Vipin Itankar, जिला पुलिस अधीक्षक ग्रामीण हर्ष पोद्दार सहित विभिन्न 22 विभागों के संबंधित वरीय पदाधिकारी उपस्थित थे। व्यवस्थाओं को लेकर मॉक ड्रिल 4 दिसंबर को होगी। फायर ऑडिट की फाइनल रिपोर्ट 5 दिसंबर तक तैयार कर ले। उन्होंने स्थानीय नागरिकों को सलाह दी कि विधानसभा सत्र के दौरान यातायात व्यवस्था और मार्च के दौरान किसी प्रकार की असुविधा न हो, इसका ध्यान रखें। इस सम्मेलन में स्वास्थ्य व्यवस्था में नए बदलाव किए गए हैं। 8000 से अधिक कर्मचारी विभिन्न मोर्चों पर इस सम्मेलन के कार्य और पूरक व्यवस्थाओं का प्रबंधन करेंगे। इसलिए इस साल जनप्रतिनिधियों के साथ कर्मचारियों के स्वास्थ्य का ख्याल रखने के लिए स्वास्थ्य व्यवस्था में बड़े बदलाव किए गए हैं। इसके तहत पुलिस समेत सभी कर्मचारियों के स्वास्थ्य जांच के लिए सभी सुविधाएं उपलब्ध कराई गई हैं। विधानमंडल का कामकाज 1921 से शुरू हुआ है और यह एक शताब्दी लंबी प्रक्रिया है। इसे उचित ठहराने के लिए इस वर्ष विशेष गतिविधियां क्रियान्वित की जाएंगी। विधान भवन की सुरक्षा कड़ी रखने के लिए इस वर्ष प्रतिदिन केवल 12 घंटे ही प्रवेश की अनुमति होगी। मीडिया प्रतिनिधियों की बढ़ती संख्या को देखते हुए इस वर्ष भी सदन की कार्यवाही को लाइव देखने की व्यवस्था की जाएगी। इसके लिए अलग से मंडप बनाया जाएगा। बिना पास के किसी को भी विधान भवन परिसर में प्रवेश की अनुमति नहीं दी जाएगी। यहाँ स्वच्छ पेयजल, शौचालय, मोबाइल टॉयलेट की व्यवस्था की जाएगी। उन्होंने यह भी कहा कि इस अवधि में शहर के सभी पेट्रोल पंपों पर शौचालय स्वेच्छा से उपलब्ध कराने का निर्देश दिया जाएगा। उन्होंने यातायात समस्या के समाधान के लिए आवश्यक सावधानियां बरतने के निर्देश दिए। पिछले शीतकालीन सत्र की तरह इस वर्ष भी शिशु देखभाल के लिए महिला प्रतिनिधियों के लिए हिरकनी कक्ष स्थापित किया जाएगा। इस वर्ष से महिला पुलिसकर्मियों के लिए विधान भवन क्षेत्र में डायमंड रूम स्थापित किया जाएगा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसी, BCN news, nagpur.